नमस्कार दोस्तों, D for depression, D for drugs और D for Deepika Padukone. Deepika Padukone आज उनकी ग्रे कलर की क्रेटा गाड़ी में सुबह 10 बजे NCB के एसआईटी ऑफिस में पहुंच गई थी और उनका 90 मिनट्स तक इंटरोगेशन हुआ। Sara Ali Khan और Shraddha Kapoor को भी आज क्वेश्चनिंग किया जा रहा है। अब से उनकी मूवीज कोई नहीं देखने वाला और उनके जितने सारे प्रोडक्ट एंडोर्समेंट थे उनकी वाट लग गई है। तो बी फॉर बम्बू लग गया है सबको। दोस्तों, मैं Deepika Padukone को तब से हेट करता था जब वो किंगफिशर में असाइनमेंट्स लेने के लिए, किंगफिशर के कैलेंडर गर्ल्स में पब्लिश्ड होने के लिए Vijay Malya और Sidhhart Malya के साथ संबंध बना के रखती थी। फिर जब उनकी छपाक मूवी आई थी तब Aneel Musarrat के 5 करोड़ रुपए के लालच में वो जेएनयू चली गई थी और अभी उनका ये ड्रग स्कैंडल। दोस्तों, मजे की बात यह है कि Deepika Padukone का एक व्हाट्सएप ग्रुप था जिसका नाम था D P K A plus Kwan और उसकी एडमिन थी खुद Deepika Padukone. जैसे उनका व्हाट्सएप ग्रुप था D P K A plus Kwan, D P stands for Deepika Padukone और क्वैन है वो टैलेंट मैनेजमेंट कंपनी जिसके मेजर शेयर्स होल्ड करते हैं हमारे भाईजान Salman Khan. जब Salman Khan पे उंगली उठी तब Salman Khan तुरंत अपने लॉयर को ढकेल दिया और उनका लॉयर आके और उनका जो लीगल ग्रुप आके ये बोल रहे हैं कि सलमान का क्वैन से कोई भी नाता नहीं है। वाह दोस्तों, इससे भी एक बड़ी बात है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। क्वैन के जो को ओनर है Anirban Blah, उनके ऊपर काफी सारे रेप और मोलेस्टेशन के चार्जेस लगे हुए हैं। एक बार एक बडिंग एक्ट्रेस उनके मॉम के साथ Anirban Blah के पास गई थी ऑडिशन देने। तब Anirban Blah ने उनकी मॉम को बाहर बिठा के उस एक्ट्रेस के साथ रेप करना चाहा। लड़की की मॉम ने ऑलरेडी अनिर्बान के अगेंस्ट एक केस फाइल कर दिया था और उस खबर के बारे में हमें कुछ भी पता नहीं चला। अभी रिसेंटली कंगना रनौत ने इसका खुलासा किया और तब मुझे ये जानकारी मिली। दोस्तों, मीटू मूवमेंट के टाइम पे अनिर्बान दाव के ऊपर 4 एलिगेशंस लगे थे, लेकिन अभी तक उनको कोई भी सजा नहीं मिली। तो इसी क्वान कंपनी के साथ लिंक्ड है Deepika Padukone और उनकी मैनेजर Karishma Prakash और करिश्मा के बॉस Jaya Saha. Jaya Saha का नाम तब भी आया था जब Rhea Chakraborty के साथ उनके ड्रग चैट्स रिवील हुए थे और उनको NCB ने समन भी किया था। मुझे यकीन है कि आज इन तीनों एक्ट्रेसेस के इंटरोगेशन के बाद काफ़ी सारे खुलासे होंगे और काफ़ी सारे राज हम लोगों को पता चलेंगे। हम जान पाएंगे कितने सारे so called A listers rave parties attend करते हैं और कितने सारे यूथ आइकॉन्स ड्रग पेडलिंग या ड्रग कंजम्पशन से जुड़े हुए हैं। वहाँ बाइकुला जेल पे सर रही Rhea Chakraborty ने एक बेल प्ली किया है और अब उन्होंने तो सारे हदें पार कर दी। वो बोल रही है कि आज अगर सुशांत जिंदा होते तो वो भी जेल में होते। रिया ताई ये कह रही है कि सुशांत के कारण वो ड्रग्स लेती थी। अरे वाह।
बेशर्मी की हद है ये। रिया ताई, आप अभी मिनिमम दस साल के लिए अंदर हो तो आराम से वहां पे रहो और ऐश करो। NCB तो तेज़ी से प्रोग्रेस कर ही रही है और उसके ऊपर अभी एनआईए, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी भी आ गई है, तो अभी कुछ ही दिनों में और बहुत सारे राज खुलेंगे दोस्तों। बट बहुत सारे लोग अभी फ्रस्ट्रेटेड हो चुके हैं क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत का जो मर्डर केस है उसमें CBI उतनी ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं कर रही है। सुशांत के लॉयर Vikas Singh आज मीडिया को बुलाए और उन्होंने ये बोला कि उनकी एक एम्स के डॉक्टर के साथ बात हुई थी और उन्होंने उस एम्स के डॉक्टर को कुछ पिक्स दिखाए। वो वही पिक्स है जो सुशांत के सिस्टर मीतू सिंह ने क्लिक किए थे जब सुशांत की मौत हो चुकी थी। वो पिक्स देख के एम्स के डॉक्टर यही बोले कि ये 200% डेथ बाय स्ट्रैंगुलेशन है। तो Vikas Singh जी का यही कहना है कि इस केस को अभी तक एबेटमेंट ऑफ सुसाइड क्यों बताया जा रहा है, ये लोग क्यों अभी इस केस को मर्डर घोषित नहीं कर रहे हैं। सुशांत के परिवार को भी अभी ऐसा लग रहा है कि जो असली मुद्दा है वहां से हम लोग भटक रहे हैं। दोस्तों, मैं समझ रहा हूँ कि अभी काफ़ी सारे लोग CBI से निराश होंगे, बट एक चीज़ मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि CBI हमें निराश नहीं करेगी। देखिए, बहुत सारे लोगों को शायद CBI के काम करने का जो तरीका है उसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, इसलिए मैं बताना चाहता हूँ कि CBI का इनिशियल काम है सबूत इकट्ठा करना, क्योंकि उनको ये सबूत कोर्ट में दिखाने होते हैं। CBI पीएमओ को रिपोर्ट करती है और सुशांत के कातिलों का पता चल चुका है, इम्तियाज खत्री ऑलरेडी अरेस्टेड है, लेकिन अभी CBI देख रही है कि इन कातिलों के पीछे कौन है, कौन इनको कंट्रोल कर रहा है। उनके नाम शायद CBI को मिल गए हैं, लेकिन एविडेंस बरामद करने हैं। अगर एविडेंस ना मिले तो फिर उनको कैसे कोर्ट में सजा दिलाएंगे। और CBI लेट इसलिए कर रही है क्योंकि मुंबई पुलिस सारे सबूत मिटा रही है। शिवसेना के चाटुकार मुंबई पुलिस, बिकाऊ मुंबई पुलिस 14 जून सुशांत के डेथ के बाद से उनका एक ही काम है, सबूत मिटाना और जितने सारे सस्पेक्ट्स हैं उनको मुंबई से रफा दफा करवाना। मुंबई पुलिस ने ही Rohan Rai को मैंगलोर भगा दिया, Sidhhart Pithani को भी हैदराबाद भगा दिया था, फिर उसको फिर से बुलाया गया। दोस्तों, अभी तो ऐसा लगता है कि महाराष्ट्र में प्रेसिडेंशियल रूल का होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों देखिए, CBI पहले बहुत सारे केसेस सक्सेसफुली हैंडल कर चुकी है और सत्तर परसेंट, सेवेंटी परसेंट जो गुनहगार है उनको सज़ा भी मिल चुकी है। आप अगर Sunanda Tharoor का केस देखो तो वहाँ पे दो साल लगे थे, लेकिन जस्टिस तो मिली। और हमारे messenger of God Gurmeet Baba Ram Rahim, उनको तो अभी बीस साल की सज़ा मिल चुकी है और वो अभी जेल में सड़ रहे हैं। तो दोस्तों, मैं आप लोगों से विनती करना चाहता हूँ कि थोड़ा सा पेशेंस रखिए, क्योंकि सब्र का फल मीठा होता है और सुशांत के जो कातिल है और जितने सारे गुनहगार हैं सबको सज़ा मिलेगी। मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए शुक्रिया। आपके थॉट्स मेरे comment सेक्शन पे मेंशन कीजिए और have a wonderful weekend. Take care, God bless.